Hello everyone, welcome to our YouTube channel Jklatestinfo। तो आज की इस वीडियो में हम लास्ट टॉपिक कवर करने जा रहे हैं वर्ल्ड ज्योग्राफी का। हालांकि इस टॉपिक को करने के बाद भी कई सारे टॉपिक्स हमारे पेंडिंग हो गए, बट फिर भी जो भी इंपॉर्टेंट था हमारे लिए वर्ल्ड ज्योग्राफी में वो सारा हम कवर कर चुके हैं। आज हमारा डे 13 है वर्ल्ड ज्योग्राफी का। जो प्लेलिस्ट बनी है वहाँ पे सभी वीडियोस को ऐड करा गया, वहाँ पे जाकर आप देख सकते हो। तो जो भी हैंड रिटन नोट्स थे वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए हैं टेलीग्राम पे। सभी लेक्चर्स के नहीं, जिस लेक्चर में मैं नोट्स के थ्रू पढ़ा रहा था, जैसे आज के लेक्चर में नोट्स के थ्रू पढ़ा रहा हूँ तो आज के जो नोट्स हैं वो भी आपको टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं, ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, Oliveboard की तरफ से एक बुक प्रोवाइड करी गई है। यहाँ पर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप जाके बुक को परचेज कर सकते हो। आपको दिख रहा होगा JKP SI का स्पेशल बुक बनाई गई है, जहाँ पर सारा कंटेंट आपको देखने को मिल रहा होगा। History of India, Indian geography, world geography, Indian polity, economic, social development, general science, सभी सेक्शंस यहाँ पर कवर करे गए हैं। तो आप अगर चाहते हो कि जल्दी से आप जल्दी कम टाइम पर अपना सिलेबस कवर कर सको और एक बुक आपको बेटर वे में चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आप उस बुक को परचेज़ करना चाहते हो तो आप परचेज़ कर सकते हो। तो आगे चलते हैं। यहाँ पर बुक को मैंने देखा है यहाँ पे खुद से, तो बुक में सभी टॉपिक्स को मेंशन करा गया है और आप अगर चाहते हो अभी भी अगर कम टाइम पे सिलेबस वगैरह कवर करना तो आपको ये बुक ले लेनी चाहिए। हम स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को। सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं अर्थ के इंटीरियर से स्टार्ट करते हैं। तो अर्थ का अगर आप इंटीरियर देखना स्टार्ट करोगे तो आपको ये तो नाम अपने बचपन में कभी ना कभी सुना ही होगा। हमारे पास inner core, outer core, mantle वगैरह <clears throat> ये नाम आपने सुना होगा। यानी कि जो हमारा अर्थ है वो आप कह सकते हो तीन तरह की लेयर में बंटा हुआ है। एक होती है कोर, एक होती है मेंटल, एक होता है क्रस्ट। सबसे ऊपर वाला हिस्से की अगर हम बात करेंगे वो क्रस्ट आपको देखने को मिलेगा। जैसे अगर हम यहाँ पे बात करेंगे, जैसे अगर मैं इसको थोड़ा जूम आउट कर लूँ यहाँ पे इस तरीके से, तो आप यहाँ पर देख रहे हो ये रहा हमारा अर्थ, हमारा प्लैनेट, हमारी धरती हमारे सामने ले रही है यहाँ पर। तो सबसे ऊपर वाली लेयर है जहाँ पर हम रहा करते हैं उसे क्रस्ट कहते हैं। इतना तो आप सभी को पता होगा। यहाँ पर हम जब बचपन में रहा करते तो हमें कन्फ्यूजन हुआ करता था। हो सकता है आप में से भी किसी को हो, जैसे मुझे लगा करता था पहले पहले कि हम जो है उस धरती जो है धरती के बीच में कहीं पर रहते हैं, समझ के मुझे ऐसा लगा करता था। हो सकता है आप में से भी कई सारे स्टूडेंट्स को ऐसा लगता हो पहले पहले जब आपने इसके बारे में ना पढ़ा हो कि हम इस धरती के बीच में रहते हैं। अगर आप में से कोई ऐसा है जिसे ऐसा लगता था तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। हालांकि हम जहाँ रहते हैं एक बॉल के, वो एक बॉल अज्यूम कर लो, हम बॉल के ऊपर की तरफ रहते हैं, कोई यहाँ रहता है कोई वहाँ रहता है, तो फिर गिरते क्यों नहीं? क्योंकि आप सभी को तो ग्रेविटी के बारे में वो साइंस का टॉपिक हम यहाँ पे वो कवर नहीं कर रहे हैं। तो क्रस्ट है, उसके नीचे की तरफ जाओगे मेंटल, और सबसे बीच में चले जाओगे तो फिर कोर आपको देखने को मिलेगा। अब इनके बारे में थोड़ा अच्छे से समझना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जितना भी आपके सामने रहेगा टू द पॉइंट रहेगा, एक्स्ट्रा डिस्कशन में कोई नहीं करने वाला है। एक एक लाइन से यहाँ पे आपके एग्जाम में क्वेश्चन बने हुए किसी ना किसी एग्जाम में, तो आपको वैसे ही नोट्स में आपके लिए लेकर आया हूँ, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है।
ये हर एक लाइन से क्वेश्चन बना हुआ याद रखना, हर एक लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अर्थ की लेयर की बात करेंगे, सबसे पहले आपको बताया क्रस्ट वाली लेयर आती है। क्रस्ट वाली लेयर बनी किससे होती है? सिलिकॉन और एल्यूमिनियम से बनी होती है। सिर्फ इससे नहीं बनी होती, मैक्सिमम कंटेंट इसमें सिलिकॉन और एल्यूमिनियम का होता है। तो एस आई से बन गया सिलिकॉन, ए एल से बन गया एल्यूमिनियम। तो इस लेयर को सियाल भी कहा जाता है। तो एक बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि सियाल जो है वो कौन सी लेयर को कहा जाता है। ऑप्शन में कई सारे ऑप्शन थे, वहाँ पे आपको क्रस्ट को टिक कर देना था। सियाल क्यों कहा जाता है, नाम मैंने नहीं दिया, नाम अपने से पहले से पढ़ा हुआ यहाँ पे सियाल सिलिकॉन और एल्यूमिनियम के कारण। तो इसकी एक एक लाइन एक एक क्वेश्चन है, इसकी आपने किसी भी लाइन को स्किप नहीं करना है। इवन आज के जितने भी नोट्स हैं आपने एक एक लाइन को याद करना है, यहाँ पे एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं है, सब कुछ इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है। तो क्रस्ट की हम बात करेंगे, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम का बना हुआ इसे सियाल भी कहा जाता है। इतना तो आपको सभी को समझ आ गया होगा। एक एग्जाम में ये पूछा गया था आउटर मोस्ट लेयर, तो आपको पता है भाई क्रस्ट है, लेकिन एग्जाम में आउटर मोस्ट नहीं पूछा गया था। एग्जाम में पूछा गया था कि थिनेस्ट लेयर कौन सी है इनमें से। तो भाई क्रस्ट जो सबसे थिन लेयर है, मतलब कुछ मोटी है, सबसे पतली जो लेयर है आप जिसको कह सकते हो, हालांकि इतनी पतली नहीं है पर बाकी के कंपैरिजन में थिन है ये वाली लेयर, ठीक है। तो सबसे थिन लेयर कौन सी है, वो क्रस्ट आपके सामने आती है। अब जो क्रस्ट वाली लेयर है वो दो पार्ट्स में डिवाइड है, एक है ओशनिक क्रस्ट, एक है कंटिनेंटल क्रस्ट। अगर हम ओशनिक की बात करेंगे, थोड़ी थिन आपको देखने को मिल रही है इसके कंपैरिजन में, पाँच किलोमीटर तक इसकी थिकनेस है, यानी कि पाँच किलोमीटर तक गई है। और कंटिनेंटल की बात करें तीस किलोमीटर तक है ये, समझ इसकी थिकनेस इतनी है। तो यानी कि सिंपल से मतलब क्रस्ट में रह रहे हैं हम, तो वहाँ पे कुछ कुछ जगह ओशन वाला भी है, कुछ सिंपल ज़मीन जहाँ पे हम रहा करते हैं, जहाँ पे हम रहते हैं वहाँ पे तीस किलोमीटर तक की इसकी थिकनेस रहती है और ओशनिक की पाँच किलोमीटर तक की है। एग्जाम में यहाँ पे क्या क्वेश्चन बना हुआ था कि जो ये ओशनिक क्रस्ट है ये मेजरली कौन सी रॉक से बनी हुई है, और एक में पूछा था कंटिनेंटल कंटिनेंटल क्रस्ट कौन सी रॉक से बनी हुई है। तो जो ओशनिक क्रस्ट है वो बेसल्ट रॉक से बनी हुई है मैक्सिमम कंटेंट, और कंटिनेंटल क्रस्ट जहाँ पे हम रहते हैं वो ग्रेनाइट की लेयर से बनी हुई है। तो तभी आपको पता होना चाहिए। अभी तक हमने क्या डिस्कस करा, जब हमने क्रस्ट के बारे में पढ़ा कि आउटर मोस्ट लेयर है, आउटर मोस्ट लेयर के साथ साथ हमने क्या बात करा, ये थिनेस्ट लेयर है। फिर हमने कहा दो पार्ट्स में डिवाइड है, दो पार्ट्स में भी ओशनिक क्रस्ट है, कंटिनेंटल है, ओशनिक उसमें थिन है और कंटिनेंटल थोड़ी ठीक है उसके कंपैरिजन में। और ये कौन सी रॉक से बनी है, बेसल्ट रॉक से, और ये कौन सी बनी है, ग्रेनाइट लेयर से बनी हुई है। इतना आपको समझ आ गया। अब इस डेंसिटी से भी रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन आता था, तो इसलिए मैं आपसे वो भी डिस्कस कर रहा हूँ। यहाँ पे जो हमारे पास क्रस्ट वाली लेयर है इसकी डेंसिटी कितनी है, तीन ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर। इसका मतलब समझ लो, आपको आइडिया लग जाएगा। जैसे अगर हम वाटर की डेंसिटी की बात करेंगे वो होता है एक ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर। तो यानी कि इसकी जो डेंसिटी है वो वाटर से ज़्यादा है। इसका कंसेप्ट मैं आपको और समझा दूं और बेटर वे में अगर आप समझना चाहते हो, अब इसको हम इसकी यूनिट किलोग्राम पर मीटर क्यूब लेके चलते हैं, ठीक है, क्योंकि इसकी ऐसा यूनिट होती है किलोग्राम पर मीटर क्यूब, वहीं से आपको ये भी समझ आ जाएगा, ठीक है। कंपेरिजन कर लेते हैं। अगर जैसे मैं वाटर की डेंसिटी की बात करता हूँ तो वाटर की डेंसिटी होती है वन ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर, ठीक है, वन ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर, और इसकी कितनी है, तीन ग्राम पर क्यूब। इसको मैं किलोग्राम पर मीटर क्यूब में कन्वर्ट करूंगा, ये बन जाएगा एक हज़ार किलोग्राम पर मीटर क्यूब, समझ गए हो? और ये बन जाएगा तीन हज़ार किलोग्राम पर मीटर क्यूब। इसका मतलब क्या है, अगर आप कोई डिब्बा लेकर आओ, ठीक है, उसकी लेंथ भी एक मीटर है, विड्थ भी एक मीटर है, हाइट भी एक मीटर है, समझ गए हो? या हालांकि मैं बना नहीं पा रहा उस, उस तरीके से, क्यूबाइड आपको बनाना पड़ेगा, मैं आपको समझाने का ट्राई कर रहा हूँ। एक ऐसी चीज़ लेके आओ जिसकी लेंथ भी ए, ए, मतलब लेंथ भी इतनी है, विड्थ भी इतनी है, हाइट भी इतनी है, एक एक मीटर क्यूब का इस तरह से डब्बा बना दो आप। जैसे आप जिसमें पैकिंग वगैरह आते हैं, कुछ सामान वगैरह लाते हो ना, वैसे डब्बा बना दो। या एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको फ़ोन का कवर ही दिखा दूँ यहाँ पे, तो ये भी एक मीटर होनी चाहिए, ये भी एक मीटर, और इसकी हाइट भी एक मीटर होनी चाहिए। अगर ऐसी कोई चीज़ आपके सामने आएगी उसको बोलते हैं एक मीटर क्यूब। अगर आप उसमें पानी भरना स्टार्ट कर दोगे, वाटर भरना स्टार्ट कर दोगे, वो कितना आएगा, एक हज़ार किलो उसमें पानी आएगा। अगर केजी के टर्म्स में बात करूँगा तो वन थाउजेंड के जी उसमें पानी आ जाएगा। तो कहीं का भी पानी लेकर उसकी डेंसिटी इतनी रहने वाली अगर वो प्योर वाटर है, समझ गए हो? तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे एक हज़ार किलोग्राम पर मीटर क्यूब वाटर की डेंसिटी है। यहाँ पे इस लेयर की डेंसिटी कितनी है, अगर सेम वही डब्बा आप लेकर आओ, उसमें अगर आप अर्थ की क्रस्ट को डालना स्टार्ट कर दोगे तोड़ के, तो वहाँ पे वो कितनी आएगी, तीन हज़ार के जी आ जाएगी। समझो, मैं कंपैरिजन करके बता रहा हूँ आपको, समझा इसका मतलब क्या है ताकि आपको थोड़ा याद रहे। उसको जब हम ग्राम की टर्म्स में लेकर आते हैं तो वो तीन ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर हो जाएगा, किलोग्राम पर लेके जाऊँगा तो तीन हज़ार किलोग्राम आ जाएगा, समझ गए हो? जैसे वाटर एक ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर है तो ये कितना होता है, तीन ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर, एक क्यूबिक सेंटीमीटर में तीन ग्राम आ जाएगा। सिंपल ये डाटा आपको याद रखना पड़ेगा, इसलिए आपको समझाने का ट्राई कर रहा हूँ मैं। बाकी यहाँ पे कुछ मैं इसको स्किप कर सकता था, यहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चन बना था यहाँ पे, और इससे दो तरह के क्वेश्चन बने थे, वो आपको भी समझ आ जाएगा, ठीक है। एवरेज डेंसिटी इसकी कितनी है, तीन ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर रहती है। आगे चलते हैं, मेंटल की बात करते हैं। पहले सबसे ऊपर भी लेयर थी वो क्रस्ट थी, उसके नीचे की तरफ आते जाओगे कौन सी लेयर आ जाएगी, वो मेंटल आ जाएगी आपके पास। जब हम मेंटल की बात कर लेते हैं, यहाँ पे एक सेकंड रुक जाओ, जब हम मेंटल की बात करते हैं तो मेंटल में क्या क्या आपको देखने को मिल जाएगा, मेंटल में आपको मैग्नीशियम देखने को मिलेगा और सिलिकॉन देखने को मिलेगा। इसीलिए उसको सियाल कहते थे पहले, इसको सीमा कहा जाता है, एस I M A सीमा आपको देखने को मिलेगा। पहले हम जब बात करते थे, हम पहले क्या बात कर रहे थे, पहले जब हम बात करते क्रस्ट की, हमने बात की सियाल था, इसे सीमा कहा जाता था, ऐसे ऐसे सिलिकॉन बन गया और एम एस यहाँ पे मैग्नीशियम बनाया हुआ है, ठीक है, इस तरह से। हालांकि एम जी होता है बट एम ए लिखा हुआ है मैग्नीशियम को समझाने के लिए। तो सीमा किसे कहा जाता है भाई, मेंटल को कहा जाता है, क्योंकि सिलिकॉन और मैग्नीशियम इसमें मैक्सिमम कंटेंट रहता है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे जो मेंटल लेयर है ना, अगर मान के चलो ये कोर है आपके पास, उसके ऊपर मेंटल है, उसके ऊपर क्रस्ट है, है ना। जो मेंटल की सबसे टॉप वाली लेयर है, मेंटल की सबसे टॉप वाली लेयर और अगर हम क्रस्ट को अगर मिला देंगे, ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं, लिथोस्फीयर। तो लिथोस्फीयर क्या है हमारे पास, क्रस्ट की बात कर लो और मेंटल की जो सबसे ऊपर वाली लेयर है, इन दोनों को अगर मिला दोगे तो वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा लिथोस्फीयर। इतना कंटेंट, इतना कंसेप्ट आपको समझ आ गया होगा, क्लियर हो गया। आगे चलते हैं, इसके बाद मेंटल का कुछ और डाटा देख लेते हैं। इसकी डेप्थ आती है, जैसे हमने बात की उसकी अपना क्रस्ट, क्रस्ट वगैरह की बात की तीस किलोमीटर तक उसकी जो थिकनेस वगैरह जा रही थी। मेंटल की बात करेंगे वो उनतीस सौ किलोमीटर तक, यानी कि और इसकी ज़्यादा थिकनेस देखने को मिल रही होगी, इतनी थिकनेस आती है। और डेंसिटी इसकी और ज़्यादा होगी, इसकी थ्री पॉइंट फोर से लेकर फोर पॉइंट फोर तक वैरी करती है इसकी डेंसिटी, क्योंकि मेंटल की बात करेंगे, ये दो पार्ट में डिवाइड किया होता है इसको, एक लोअर मेंटल एक अपर मेंटल, ठीक है। तो इस तरह से इसको डिवाइड करा तो लोअर मेंटल की जो डेंसिटी है वो 3.4 आती है, अपर अपर की ये आती है, लोअर की ये रहती है। तो यानी नीचे जाते जाते तो डेंसिटी वगैरह बढ़ती जा रही है। तो अगर हम बात करें क्रस्ट की बात करें, क्रस्ट के कंपैरिजन में मेंटल की डेंसिटी भी ज़्यादा हो गई है। और जो ये अपर मेंटल है ना, इसी को एस्थेनोस्फीयर भी कहा जाता है, आपने नाम सुना, हालांकि इसको नहीं कहा जाता, इसको हम कह सकते हैं। और जो लावा निकलता है, हम लावा के बारे में पढ़ेंगे, वो लावा जो इसी लेयर से निकलता है, एस्थेनोस्फीयर से निकलता है बाहर, समझ गए। लावा के बारे में पढ़ेंगे अभी कुछ देर के बाद, ये पॉइंट आपको अभी याद करना पड़ेगा। जो अपर मेंटल है वहीं पर मतलब क्रस्ट था, फिर मेंटल, फिर कोर। जो मेंटल वाले पोर्शन की हमने बात की उसमें एक रीजन आता है, उसको एस्थेनोस्फीयर कहा जाता है। जो अपर मेंटल वाला पोर्शन आता है, जो लावा बाहर निकलता है वो इसी रीजन से होकर बाहर निकला करता है। इतना कंटेंट भी आपको समझ आ रहा होगा। यहाँ पे आगे हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे हालांकि उसके बारे में बताया हुआ यहाँ पर। आगे हम यहाँ पे बात कर लेते हैं, क्रस्ट हो गया, मेंटल हो गया, कोर की बात कर लेते हैं। देखो कोर को फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, एक होती है आउटर कोर, एक होती है इनर कोर। जो आउटर कोर है, जैसे हमने सियाल बोल दिया, सीमा बोल दिया, एग्जाम में निफे को लेकर क्वेश्चन आया था एक बार कि निफे किसे कहा जाता है, तो आउटर कोर, वहाँ पे आउटर कोर नहीं लिखा होता, सिर्फ कोर लिखा हुआ होता है, ठीक है। तो आयरन और निकल, एन आई से बोलकर निकल, एफ से फेरस, मतलब आयरन की बात करेंगे तो निकल की और आयरन की और निकल की जो मतलब मैक्सिमम अमाउंट है कहाँ देखने को मिलेगा, आउटर कोर में देखने को मिलेगा। और जो आउटर कोर है वो लिक्विड फॉर्म में होती है, और आउटर कोर लिक्विड फॉर्म में है और इनर कोर जो सॉलिड फॉर्म में होती है, समझ गए हो? मतलब हमारे पास ये सॉलिड फॉर्म है, ये इनर कोर है सॉलिड है, इसके बाहर जो हमारे पास ये वाली जो फॉर्म है आउटर कोर है, ये लिक्विड फॉर्म में है, इसमें पानी भरा हुआ है, समझ गए हो? इसके बाद जो अगर हमने मेंटल की बात की वो सेमी सॉलिड था, और सबसे बाहर जो क्रस्ट है वो पूरा सॉलिड पार्ट था। इस तरह से हमारा अर्थ यहाँ पे बन जाता है, इतना आपको समझ आ गया होगा। एक हमने सियाल की बात की, सीमा की बात की, फिर निफे की बात की, ये कंसेप्ट आपको समझ आ गए होंगे। और इसकी डेंसिटी जो है कोर की बात करेंगे, कोर की डेंसिटी और ज़्यादा होती है, ठीक है। तो एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि सबसे ज़्यादा डेंसेस्ट कौन है, तो सबसे ज़्यादा डेंसिटी किसकी है भाई, कोर की, इतने भी आपको समझ आ गया होगा। और जब हम बात करते हैं यहाँ पे जो इनर कोर है, क्योंकि जो हमारे कोर के पोर्शन की बात करते हैं, क्रस्ट मेंटल कोर, कोर जो मूवमेंट करता रहता है ना, ये मूव क्योंकि लिक्विड बेस होता है, मूवमेंट करता रहेगा, गोल गोल घूमता रहेगा। जो इनर कोर है, आपको ना inner core outer core, inner core है वो ज़्यादा स्पीड से घूमता है, समझ गए। आउटर कोर तो मूवमेंट कर रहा है, उसके अंदर जो इनर कोर है वो ज़्यादा स्पीड में मूवमेंट करता है। इसके कंपैरिजन में जब हम बात करेंगे तो कौन ज़्यादा स्पीड से मूवमेंट करता है, इनर कोर वाला। और इसी के कारण अर्थ का मैग्नेटिज्म भी होता है, यहाँ पे चार्ज वगैरह बन जाता है, और जब चार्ज बनेगा तो आसपास मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी, है ना। ये मैग्नेटिक फील्ड तो है जो आपको बचाते हैं, जो एक्स्ट्रा कॉस्मिक रेज वगैरह सन से आ रही हैं उनसे कौन प्रोटेक्शन आपको दे रहा है, ये अर्थ की मैग्नेटिज्म ही है। आपने अगर वो मूवी नहीं देखी, कोर मूवी है, द कोर करके मूवी है हॉलीवुड की, अगर आपने नहीं देखे तो आप देख लेना, आपको अर्थ के बारे में और बेटर वे में समझ आ जाएगा कि मतलब, क्योंकि हालांकि यहाँ तक तो पहुँच नहीं पाए हैं, लेकिन जो थ्योरीज हमारे पास हैं उससे पता लगता है कि हमारा अर्थ का स्ट्रक्चर किस तरह से रहा होगा, इनर स्ट्रक्चर। और उस मूवी में ये जो मैग्नेटिज्म है इसी पे इफेक्ट पड़ा था आपका, जो अर्थ की मैग्नेटिज्म की बात करते हैं, जिसने स्पिन करना मूवमेंट कर दिया था, स्पिन ये घूम नहीं पाया था, और अगर घूम नहीं पाएगा ये तो वहाँ पे मैग्नेटिज्म वगैरह नहीं निकलेगा, वहाँ से मैग्नेटिक फील्ड्स नहीं बनेगा, मैग्नेटिक फील्ड्स नहीं बनेगी तो कॉस्मिक रेज सारी अर्थ में एंट्री कर जाएंगी और सब कुछ खत्म हो जाएगा। तो वो जो है वो इस तरह का मतलब जैसे रॉकेट होता है ना, इस तरह का इंस्ट्रूमेंट बना के वो अर्थ के कोर के अंदर एंट्री करते हैं, उस पर पूरी मूवी बनी हुई है, वो भी आपको जाके देखना चाहिए, और उसकी स्पिन मूवमेंट वापस करवाते हैं। बेहतरीन मूवी है, एक बार जाके जरूर देखना, द कोर मूवी का नाम है। आगे चलते हैं यहाँ पे और डिटेल्स यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। Line of separation between the mantle and the crust. देखो हमने बात की क्रस्ट, मेंटल, कोर, ठीक है। एक लाइन जो सेपरेट कर रही है मेंटल को और क्रस्ट को, एक ऐसी लाइन बाउंड्री आप मान के चल सकते हो जो इन दोनों को सेपरेट करने का काम कहा जाता है, उसे कहा जाता है मोहविक डिसकंटिन्यूटी। मोहो एग्जाम में जनरली पूछा जाता है, तो मोहिब्रिक डिसकंटिन्यूटी किसे कहा जाता है कि ऐसी सेपरेशन वाली लाइन है जो मेंटल और क्रस्ट को अलग करने का काम कर रहा है। ये पॉइंट बड़ा आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको पहले बता चुका हूँ। जितने भी पॉइंट्स आपके रहने वाले हैं यहाँ पे सभी के सभी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो मोहो डिसकंटिन्यूटी आपको समझ आ गया होगा, समझ कितना क्लियर हो गया। आउटर, हमने इनर कोर की बात की ना, अब यहाँ पे फिर से हम एक बार आउटर कोर इनर कोर के बारे में समझ लेते हैं। जो आउटर कोर है उसको आपको देखने को मिल रहा होगा 2180 किलोमीटर इसकी थिकनेस है। डेंसिटी देखो कहाँ जा रही है, वो कहाँ 3 था कहाँ 4 था, ये डायरेक्ट डेंसिटी जो 9.9 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर से लेकर 12.2 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर डेंसिटी आती है। और इनर कोर की बात करेंगे 1220 किलोमीटर थिकनेस है और इसकी डेंसिटी और बढ़ गई है। आप देखोगे यहाँ पे साढ़े बारह से साढ़े तेरह ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर तक डेंसिटी इसकी जा, जा रही है। यानी कि आप समझ सकते हो यहाँ पे जो इनर कोर की बात करें कितने डेंसेस्ट है यहाँ पे, है ना। तो इनर कोर आपको समझ आ रहा हो, आपको पता होगा वैसे भी जब आपने अर्थ के बारे में कभी ना कभी सुना होगा, पहले आग का गोला था उसमें काफ़ी सालों तक ब-, बारिश होती रही, फिर ठंडा होता गया, तो जो इनर स्ट्रक्चर है वो अभी भी गर्म है, तभी वहाँ पे मोल्टन मेटल वगैरह आपको देखने को मिलते हैं ना, तो वो तभी मूवमेंट वह स्पिन वगैरह और आयरन बहुत ज़्यादा वहाँ पे, तो वही आयरन वगैरह स्पिन करता था वो लिक्विड फॉर्म में अभी भी वही मेंटल जो है वही जो आयरन वगैरह जो पिघला हुआ है वो कभी कभी ज़मीन से बाहर आता है वॉल्केनो के फॉर्म में। तो ये इनर कोर में अभी भी वो पूरी तरह से ठंडा नहीं हो पाया, तभी वो अभी भी लिक्विड फॉर्म में वहाँ पे मेल्ट होता रहता है। और इस तरह के सब आप कोर मूवी देख लेना एक बार, हालांकि जो बेसिक्स एग्जाम में क्वेश्चन आता है वो तो आपको समझ आ ही गया है, अगर आपसे कंसेप्ट समझना चाहते हो, इसमें इंटरेस्टेड हो तो वो कोर मूवी जाके जरूर देख लेना। अगर आप में से किसी ने पहले देखी है वो भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना। एक आपको मिला ना मोहविक डिसकंटिन्यूटी बताया, वो क्या क्रस्ट और मेंटल के बीच की जो सेपरेशन आप कह सकते हो, क्रस्ट मेंटल लास्ट में कोर भी आ जाता है, इन दोनों के बीच की सेपरेशन को क्या कहा जाता है, वो गुटनबर्ग। ये गुटनबर्ग नाम याद रखना, ये line of separation between mantle and core, इतना भी आपको याद रखना पड़ेगा। तो ये बेसिक आइडिया आपको जो अर्थ की अगर हम इंटरनल स्ट्रक्चर की बात करेंगे उसका लग गया होगा। बाकी किसी भी तरह का डाउट अगर आपके पास होगा, अगर आपको लगता है कोई एक्स्ट्रा पॉइंट्स आपके पास से डिस्कशन करना चाहिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बता देना, क्योंकि आपको मैं हमेशा कहता हूँ जब मैं आपको लेक्चर करवाता हूँ, अगर आप भी वहाँ पे कॉपरेट वगैरह करते रहोगे, आप भी कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन शेयर करोगे, तो जो बच्चे कमेंट सेक्शन में जाते हैं उनको भी कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिलेगा। और लास्ट के लेक्चर में कुछ बच्चों को मैंने देखा था, उन्होंने इस तरह से काम करा भी था, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन वहाँ पर शेयर भी करी थी, तो मुझे भी बड़ा अच्छा लगा था। एक दूसरे की हेल्प ऐसे करनी पड़ेगी सभी को।
ये टॉपिक हमारा कवर हो गया। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। अब हम आगे चलते हैं यहाँ पे, और हमारे पास क्या रहता है, क्रस्ट हो गया, मेंटल कोर वगैरह हमने डिस्कस कर लिया। अब हम शॉर्ट में एक बार Earthquakes के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। Earthquakes की बात करेंगे, देखो Earthquake की स्टडी को क्या कहा जाता है, सिस्मोलॉजी कहा जाता है, क्योंकि सिस्मिक वेव्स होती हैं जो वहाँ पे निकलती है, उन वेव्स के कारण Earthquake वगैरह आता है, तो इसकी स्टडी को क्या कहते हैं हम, सिस्मोलॉजी कहते हैं। क्लियर हो गया। अब Earthquake क्या होता है इस एग्जाम में तो क्वेश्चन पूछेगा नहीं ना, तो आप सभी को पता ही, आपने महसूस भी तो किया ही होगा कभी ना कभी। कोई ऐसा इंसिडेंट आपके साथ हुआ हो Earthquake के टाइम पे जो मतलब अभी तक आपको याद रहता हो, या मतलब अजीब सा इंसिडेंट कोई हुआ होगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना। तो देखो अगर हम बात करेंगे सिस्मोलॉजी क्या है, Earthquake की स्टडी को सिस्मोलॉजी कहते हैं। इसमें फोकस क्या होता है, सिस्मिक फोकस मैंने लिखा हुआ है, जनरल एग्जाम में सिर्फ फोकस होता है। जो Earthquake होता है ना, वो मतलब जो उसका ओरिजिन होता है वो धरती के अंदर की तरफ होता है, इंटीरियर ऑफ द अर्थ होता है, ठीक है, उसके अंदर की तरफ उसका ओरिजिन होता है। जिस पॉइंट में वो Earthquake की मतलब जो ओरिजिन होता है उस पॉइंट को नाम दिया गया फोकस। यहाँ पे फोकस पॉइंट कौन सा है, जहाँ पे वो Earthquake ओरिजिनेट होता है जिस पॉइंट में, क्योंकि प्लेट्स की मूवमेंट होती है, टेक्टोनिक मूवमेंट होती है, कई सारी थ्योरीज हैं, प्लेट वाली मूवमेंट को सबसे ज़्यादा माना जाता है कि वो प्लेट की मूवमेंट्स के कारण जो है वो Earthquake वगैरह आता है। जिस पॉइंट पे जो ओरिजिन होता है उसको नाम दिया गया फोकस, और इसी के बिल्कुल परपेंडिकुलर ऊपर की तरफ आ जाओ, इसी के परपेंडिकुलर की तरफ आ जाओगे तो वो एक पॉइंट आता है, उसका आ जाता है एपिसेंटर। एपिसेंटर क्या है, जो अर्थ के सरफेस में जहाँ पे आपको महसूस होता है ना सबसे ज़्यादा जहाँ पे इफेक्ट पड़ता है उसको बोलते हैं एपिसेंटर। फोकस के बिल्कुल वर्टिकल ऊपर चले जाओ तो वो एपिसेंटर वाला पॉइंट आ जाएगा, यानी कि जो अर्थ के सरफेस पे पॉइंट है वो एपिसेंटर है, जहाँ पे Earthquake जनरेट हो रहा है वो फोकस है। समझ गए हो? अर्थ के सरफेस पे जब वो आया जिस पॉइंट में बिल्कुल परपेंडिकुलर करके वो एपिसेंटर हो गया, जहाँ पे वो जनरेट हो रहा है वो फोकस हो गया। इतना भी आपको समझ आ गया होगा। सिस्मोग्राफ के सिस्मोग्राफ बोलो या सिस्मोमीटर बोलो, इसको रिलेट कर सकते हो आपस में, तभी मैंने सेम नाम लिखा हुआ है, ठीक है। एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसकी हेल्प से आप Earthquake की वेव्स को डिटेक्ट करते हो, रिकॉर्ड करते हो, वो क्या है, सिस्मोग्राफ है। और 2018 की बात करेंगे, एक सिस्मोमीटर की बात करेंगे, मार्स प्लैनेट पे उसे पहुंचाया गया था, और लैंड किसके थ्रू पहुंचाया गया था, इनसाइट लैंडर के द्वारा पहुंचाया गया था। और पहला सिस्मोमीटर जो किसी दूसरे प्लैनेट पर लगाया गया वो कौन सा था, ये सिस्मोमीटर की बात करें कौन से प्लैनेट पर लगाया गया था, मार्स प्लैनेट पे 2018 में। ये भी आपको याद करना पड़ेगा। हालांकि एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन शायद से ही आया हुआ, जहाँ तक मुझे पता है, मैंने जो पेपर वगैरह देखे कहीं पे देखा नहीं मैंने इस तरह के, जो भी मेरे पास पेपर वगैरह, पेपर वगैरह अवेलेबल हैं एसएससी के, रेलवे के, जो बाकी और भी होते हैं, तो वहाँ पे कहीं पे ऐसा क्वेश्चन देखने को मुझे मिला नहीं है। आगे चलते हैं, यहाँ पे रिक्टर स्केल की बात करेंगे, ये क्या है, चार्ल्स फ्रांसिस रिक्टर के द्वारा इसे बनाया, कैसा तो स्टार्टिंग में बनाया गया था ये। और ये कितनी मैग्नीट्यूड है, कितना मैग्नीट्यूड का Earthquake आया, वो मैग्नीट्यूड वो वैल्यू निकालने के लिए आप रिक्टर स्केल यूज़ करते हो ना। इसकी वैल्यू कहाँ वन से लेके कहाँ तक रहती है वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दो। और अगर जो एपिसेंटर की हमने बात की, जो ओरिजिन हो रहा था Earthquake का, सॉरी जो फो-, तो फोकस था, इसकी जो वर्टिकल ऊपर चले जाओगे एपिसेंटर पॉइंट की बात कर लोगे, अगर ये एपिसेंटर हमारे नॉर्मल ज़मीन की बजाय ओशन वाले साइड में आ जाता है तो वहाँ पे सुनामी आ जाएगी। समझ गए, सुनामी का बेसिक फॉर्मेशन क्या है वो आपको यहाँ पे आइडिया वगैरह लग रहा होगा। तो Earthquake को लेकर जो इंपॉर्टेंट चार पाँच पॉइंट थे वो हमने आपसे डिस्कस वगैरह कर लिए हैं।
आगे चलते हैं, अब हम देखते हैं पे वेव्स के बारे में पढ़ लेते हैं, क्योंकि Earthquake जो है वो उसकी वेव्स रहती हैं, सिस्मिक वेव्स जिसे कहा जाता है, तभी इसकी स्टडी को सिस्मोलॉजी कहा जाता है। वो वेव्स के बारे में पढ़ लेते हैं। तो देखो बेसिकली दो तरह की वेव्स हैं यहाँ पर, उनको फर्दर आगे डिवाइड किया होता है। एक होती हैं बॉडी वेव्स और एक होती हैं सरफेस वेव्स। बॉडी वेव्स की बात करेंगे, इन्हें फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइड किया होता है, प्राइमरी वेव्स, सेकेंडरी वेव्स और तीसरी सरफेस वेव्स। जो जनरली बुक्स में पढ़ते हो वहाँ पे लिखा होता है primary wave, secondary wave, surface wave, लेकिन प्राइमरी और सेकेंडरी जो हैं इन्हें बॉडी वेव्स भी कहा जाता है। समझ गए हो? अब हम एक एक करके पढ़ना स्टार्ट करते हैं। पहले प्राइमरी वेव्स की बात करेंगे, इन्हें पी वेव्स भी कहा जाता है। ये सबसे फास्ट होती हैं। सबसे फास्ट चलने वाली वेव्स कौन सी होती हैं? प्राइमरी वेव्स होती हैं। इनकी स्पीड जो है 1.5 से लेकर 13 किलोमीटर पर सेकंड तक वैरी करती है। सबसे फास्ट कोई अगर वेव है वो कौन सी है? प्राइमरी वेव है। जब Earthquake आता है तो तीन तरह की वेव्स वहाँ पे निकलती हैं। एक प्राइमरी वेव आपको बता दूँ सबसे फास्ट है। लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती हैं। अब लॉन्गिट्यूडनल का मतलब क्या होता है आप आपको समझाने वाला, सिंपल समझना, डायरेक्शन बिल्कुल पैरेलल होती है, ठीक है। इतना आप समझ लो, बाकी साइंस का टॉपिक है वहाँ पे हम अच्छे से कवर कर लेंगे। बस अभी आप इतना याद कर लो कि हम ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं तो प्राइमरी वेव्स होती कैसी हैं, लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती हैं। सबसे पहले जो अब आप वो है ना सिस्मोग्राफ में रिकॉर्डिंग वगैरह करते हो तो वहाँ पे जो सबसे पहले जो मतलब वेव्स वहाँ पे पहुँचती हैं, जिसकी आप स्टडी वगैरह करते हो सिस्मोग्राफ वगैरह में, वो प्राइमरी वेव्स ही वहाँ पे सबसे ज़्यादा पहुँचती हैं, क्योंकि भाई स्पीड इतनी ज़्यादा सबसे पहले ये पहुँचेंगी। और ये सॉलिड, लिक्विड या गैस जैसा मर्जी आपके पास मैटर हो वहाँ से पास कर जाएंगी। जैसे लाइट की बात करेंगे ना, लाइट सॉलिड तो वहाँ से पास नहीं कर पाएगी। अगर मैं यहाँ से लाइट करूँगा तो मेरे हाथ को पार कर पाएगी, नहीं कर पाएगी ना। लेकिन ये सॉलिड, लिक्विड, गैस जैसा भी वहाँ से क्रॉस कर जाते हैं प्राइमरी वेव्स की जब हम बात करते हैं। इसी तरीके से प्राइमरी वेव्स को पी वेव्स भी कहा जाता है। क्लियर हो गया। आगे चलते सेकेंडरी वेव्स की बात करेंगे, सेकेंडरी वेव्स को एस वेव्स भी कहा जाता है। जैसे ये लॉन्गिट्यूडनल वेव्स थी, ये ट्रांसफर वेव होती हैं, ये सिर्फ सॉलिड से ही पास कर पाती हैं। लिक्विड <clears throat> और अगर हम बात करेंगे यहाँ पे क्या बोलते हैं लिक्विड या गैसेस की बात करें, वहाँ से पास नहीं कर पाएंगी। अगर सॉलिड से पास कर सकती हैं, इसका मतलब कोर को ये क्रॉस नहीं कर पाएंगी, क्योंकि कोर में लिक्विड स्टेट भी है ना, तो वहाँ से क्रॉस नहीं कर पाती हैं ये वाली। और इनकी स्पीड जो है वो ऑलमोस्ट मतलब टू टाइम्स कम होती है पी वेव्स के कंपैरिजन में, ठीक है। तो एग्जाम में पूछा गया था प्राइमरी वेव्स जो है उनकी स्पीड कितने टाइम्स ज़्यादा होती है सेकेंडरी वेव से, तो 1.7 टाइम्स इनकी स्पीड ज़्यादा होती है। सबसे ज़्यादा स्पीड किसकी है? प्राइमरी वेव्स की, उससे कम है सेकेंडरी वेव्स की, उनसे कम है सरफेस वेव्स की। समझिए, तो इनकी स्पीड कितनी कम होती है? लगभग दो गुना कम होती है, एग्जैक्ट 1.7 टाइम्स कम होती है स्पीड सेकेंडरी वेव्स की। इतना आपको समझ आ गया। और तीसरी वेव की जब हम बात करते हैं वो हमारे पास आती है सरफेस वेव्स। तो सरफेस वेव्स की जब हम बात करते हैं, अगर हम बात करेंगे यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल वेव्स भी, इनके लॉन्ग वेव्स भी कहा जाता है। शॉर्ट में जैसे वो पी वेव्स, एस वेव थी, एल वेव भी होती हैं सरफेस वेव्स की जब हम बात करते हैं। सरफेस वेव क्यों है? क्योंकि अर्थ के सरफेस पे ट्रैवल करते हैं, जो हमको महसूस होता है अर्थ के सरफेस में, जो वहाँ पे पहुँचती है वो कौन सी होती है? वो सरफेस वेव से होती हैं। ये अर्थ के सरफेस में ट्रैवल करती हैं। जो मैक्सिमम डिस्ट्रक्शन होता है वो कौन सी वेव के कारण होता है? वो सरफेस वेव के कारण ही होता है। और सबसे कम स्पीड होती है इनकी, इनकी स्पीड सबसे कम, इनसे ज़्यादा सेकेंडरी वेव्स की, उससे ज़्यादा प्राइमरी वेव्स की। सबसे ज़्यादा स्पीड प्राइमरी वेव की और सबसे कम डिस्ट्रक्शन उनकी वजह से होती है। सबसे कम स्पीड सरफेस वेव की, लेकिन सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्शन इनकी वजह से होती है। सरफेस वेव को लॉन्ग वेव्स भी कहते हैं, इनको एल वेव्स भी कहते हैं। तो यहाँ से आपको ये वाला कंसेप्ट आपको समझ आ गया होगा।
आज के लास्ट टॉपिक की बात करते हैं, हमारे पास जो था Volcano वाला। तो इससे पहले आपको पता है कि हम जब चैप्टर्स वगैरह कर रहे थे, हमने सभी कंटिनेंट्स कवर कर लिए हुए हैं, एक, एक दो टॉपिक्स एक्स्ट्रा भी कवर कर रहे थे कंटिनेंट के ऊपर। फिर जब हम यहाँ पर आते सोलर सिस्टम वगैरह पढ़ा, एटमॉस्फेयर वगैरह पढ़ा, हमने ये सब भी पढ़ा। इतना भी आपके लिए इनफ रहने वाला है फिलहाल, क्योंकि टाइम हमारे पास कम है। इसके बाद हम साइंस वाला क्वेश्चन स्टार्ट करने वाले हैं, तो वो भी अच्छे से कवर करना पड़ेगा। पाँच छः दिन में हम उसको ट्राई करेंगे, पाँच या छः या एक हफ्ते में उसको ख़त्म करने का ट्राई करेंगे। तो आपके सपोर्ट की ज़रूरत है, बस वीडियोज़ को शेयर करते जाना। <clears throat> मैं Volcanoes की बात करते हैं तो Volcanoes में आपको देखने को मिल रहा होगा यहाँ पे, अ, देखो कुछ टर्म्स पहले आप समझ लो, उससे पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ, यहाँ पर एक स्लाइड दिखा देता हूँ। आपको ये देखने को मिलेगा अर्थ का इंटीरियर। आपको मैं पहले बता चुका हूँ ना कि पहले पहले अर्थ बड़ा गर्म हुआ करता था, अभी भी अंदर से गर्म वगैरह है। जब भी कोई चीज़ गर्म होती है वो ऊपर उठने की कोशिश करती है ना, तो ये जो मॉल्टन जो मेटल आपके सामने देखने को मिल रहा होगा इसको मैग्मा कहा जाता है। जो अर्थ के अंदर मॉल्टन मेटल है और भी कई सारी चीज़ें हैं, इन्हें मैग्मा कहा जाता है। जब लोग कहीं से जगह निकलेगी, बाहर निकलेगी, ये उस जगह से बाहर निकल जाएंगे क्योंकि ऊपर की तरफ उठ रहे होते हैं। अगर ऊपर की सरफेस स्ट्रॉन्ग हो गई उसको क्रॉस तोड़, तोड़ तो पाएंगे नहीं, लेकिन कहीं पे ऐसी जगह दिखी जहाँ पे सरफेस इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, उसको तोड़ के मतलब कह सकते हो बाहर निकल जाते हैं। तो जब वो बाहर निकलते हैं वो लावा की फॉर्म में बाहर निकलते हैं। अंदर मैग्मा है, जब बाहर जाएगा हम बोलेंगे लावा आ गया, समझ गए हो इस तरह से। तो कुछ पॉइंट आप यहाँ पे याद रख लो, जैसे अर्थ का इंटीरियर है, आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा सारा क्या है, मैग्मा है, जिसको यहाँ से जगह मिली ना निकलने के लिए, ये यहाँ से निकलते जा रहा है बाहर। जो यहाँ से जिस, जिस जगह से बाहर निकल रहा है इसको वेंट या फिर पाइप कहा जाता है, समझ गए हो। तो जैसे ये वेंट की अगर हम बात करें, यहाँ से जब बाहर निकल रहा है वगैरह करके, यहाँ पे जो ऊपर की तरफ है क्रेटर, जहाँ से बाहर निकल रहा है, जैसे लावा वो पाइप है जहाँ से बाहर मतलब बाहर की तरफ आ रहा है, जो ऊपर टॉप का पोर्शन जहाँ पे वो निकलना स्टार्ट कर रहा है उसे क्रेटर कहा जाता है, समझ गए हो। उसके बाद क्या होगा, जैसे ये यहाँ से बाहर आ रहा है, बाहर आ रहा है, ज़मीन का लेवल ये है, समझ गए हो, ज़मीन ऊपर नहीं है, ज़मीन का लेवल ये है, लेकिन ये ऐसे ऊपर की तरफ उठता जा रहा है, उठता जा रहा है, फिर इसको नीचे गिरना स्टार्ट कर देगा, यहाँ पे गिरेगा, ऐसे ऐसे करते गिरता जाएगा, समझ गए हो। जब गिरता जाएगा थोड़ी देर जब ठंडा हो जाएगा, क्योंकि बाहर इसको अलग से एटमॉस्फेयर मिल रहा है, अंदर के कंपैरिजन बात तो टेम्परेचर इतना ज़्यादा है नहीं है, है ना, तो अभी ठंड लगेगी इसको एक तरह से कह सकते हो, सर्दी लग जाएगी, बेचारा जम जाएगा। जब ये नीचे गिर रहा था ऐसे करके, यहाँ पे ये मतलब एक तरह से कह सकते हो कि सॉलिड बन जाएगा, जम जाएगा वहाँ पे जाके, तो फिर माउंटेन की फॉर्मेशन हो जाएगी, तो पहाड़ से बन जाएंगे, आपको इतना देखने को मिल रहा होगा, समझ गए हो। तो लावा बाहर निकल रहा है, पहाड़ बन जाएगा। और जो बाद में क्रेटर वाला पोर्शन आपको देखने को मिला टॉप में, यहाँ पे पानी वगैरह भर जाते हैं, क्योंकि डस्ट वगैरह जैसे सारी स्टीम वगैरह बाहर जा रही है, क्लाउड्स बन जाएंगे, पानी गिर जाएगा, इसको भी पानी गिर जाएगा क्रेटर के ऊपर और लेक बन जाएगा, लेक की फॉर्मेशन वहाँ पर हो जाएगी। और पास पास आसपास की जो ज़मीन है पे गीज़र वगैरह बन जाते हैं, मतलब यहाँ पे भी गर्मी वगैरह बहुत बहुत ज़्यादा बन जाती है। यहाँ पे भी कुछ जगह से आपको स्टीम वगैरह बाहर निकलने को देखने को मिलती है। जियोथर्मल पावर प्लांट होते हैं, किस तरह के पावर प्लांट होते हैं ना, जैसे हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट होते हैं, स्टीम पावर प्लांट होते हैं। हाइड्रोइलेक्ट्रिक जो जैसे पानी वगैरह स्टोर करते हैं, पुल वगैरह का, पुल वगैरह डैम वगैरह बनाते हैं तो पानी फेंकते हैं नीचे टरबाइन से, टरबाइन घुमाते हैं, बिजली जनरेट होती है। कुछ स्टीम पावर प्लांट होते हैं, कुछ जियोथर्मल पावर प्लांट भी होते हैं। जियोथर्मल होते हैं मतलब जो अर्थ की हीट को यूज़ करते हैं। इन एरियाज़ के पास आसपास अर्थ में हीट बहुत ज़्यादा होती है, तो वहाँ से अपने आप स्टीम बाहर निकल रही होती है, तो उस स्टीम के प्रेशर को यूज़ करके टरबाइन को घुमाते हैं। मतलब जियोथर्मल पावर प्लांट जो है वो इसी हीट को यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए। तो जियोथर्मल मतलब जियो मतलब अर्थ और थर्मल मतलब हीट, अर्थ की हीट को यूज़ करके वहाँ बिजली पैदा करी जाती है। तो ऐसे एरियाज में ये सब कुछ भी देखने को मिलता है आपको, ठीक है।
अब हम यहाँ पे इनके बारे में पढ़ना स्टार्ट कर लेते हैं। ठीक है, ये सब कुछ हमने पढ़ लिया ना। वोल्केनोस की हमने बात की, मैग्मा आपको बता देना मैंने, मॉल्टन रॉक्स रिलेटेड मटेरियल जो अर्थ के अंदर है वो मैग्मा हो जाएगा। जब ये बाहर की तरफ आएगा तो उसको लावा बोलना स्टार्ट कर देंगे। लावा की बात करें इसको तीन तरह से क्लासीफाई करा हुआ है, हालांकि कई तरह की क्लासीफिकेशन हम तीन तरह के बारे में पढ़ लेंगे, वो भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। एक होता है हमारे पास, सॉरी, लावा दो तरीके से क्लासीफाई करा होता है, एक होता है एसिडिक लावा, एक होता है बेसिक लावा। एसिडिक लावा जो होता है उसकी विस्कोसिटी ज़्यादा होती है, बेसिक जो उसकी विस्कोसिटी कम होती है। विस्कोसिटी आप समझते हो ना, जैसे एक तरफ वाटर ले लो, पानी ले लो, एक तरफ हनी को ले लो, शहद को ले लो, ठीक है। आप वाटर को जैसे ज़मीन है, पानी को यहाँ पे फेंको तो पानी काफ़ी आगे तक ट्रैवल कर जाएगा, काफ़ी आगे तक फ्लो कर जाएगा। वही आप अगर हनी शहद को यहाँ पे फेंकोगे तो हो सकता है यहीं तक ही ट्रैवल कर पाए, यहीं तक फ्लो कर पाए, आगे ज़्यादा फ्लो नहीं कर पाएगा। तो इसका मतलब क्या, हनी ज़्यादा विस्कस है, समझ गए हो। तो वैसे अगर हम एसिडिक लावा अगर बाहर निकलेगा उसकी विस्कोसिटी जो है वो ज़्यादा होगी, लेकिन कलर इसका लाइट होगा और सिलिका का कंटेंट इसमें ज़्यादा रहता है। और बेसिक लावा की जब हम बात करते हैं ये नॉन विस्कस होता है, इसकी इतनी विस्कोसिटी होती नहीं है और कलर में थोड़ा डार्क रहता है और सिलिका इसमें कम रहता है। तो एसिडिक लावा बेसिक लावा में जो बेसिक सा डिफरेंस है वो आपको समझ आ गया होगा। और जो बेसिक लावा बाहर निकलता है इसकी विस्कोसिटी कम होती है, इसकी कोन्स बनती है। कोन मतलब आपको बताया ना, लावा बाहर निकलेगा फिर इस तरह से कोन बनना स्टार्ट करते हैं, पहाड़ बन जाएगा बाद में, जो इसको कोन कहा जाता है। बेसिक लावा की जो कोन्स होती है ना उनकी हाइट थोड़ी सी कम होती है और उनकी शेप जो कनकेव स्लोप, कनकेव तरह की स्लोप बनती है, ठीक है। कनकेव कन्वेक्स आपने पढ़ा होगा ना फिजिक्स वगैरह में, अगर चम्मच को सीधा करके रख दोगे तो वो, मेरे पास चम्मच तो यहाँ पे है नहीं है, अगर चम्मच को सीधा कर दोगे, दिख रहा है आपको ये चम्मच है, चम्मच को सीधा कर दोगे, ऐसे कैसे दिखाऊं, ये चम्मच को सीधा कर दोगे कनकेव, उल्टा कर दोगे तो कन्वेक्स हो जाएगा। कनकेव तरह की स्लोप इनकी बनती है और उनका बेस एरिया ज़्यादा बड़ा बनता है, जो बेस एरिया वो ज़्यादा बड़ा बनता है, लेकिन जो कोन बनता है उसकी हाइट छोटी होती है। जब हम basic lava basic lava cones की बात करेंगे, इनकी बात करेंगे। मेन Volcano की बात करेंगे, तीन तरह से क्लासीफाई करा हुआ, हालांकि कई तरह की क्लासीफिकेशन होती है, हमें तीन तरह के बारे में पढ़ना है। पहला था एक्टिव Volcano. एक्टिव Volcano आप नाम से पता लग रहा है जो अभी भी एक्टिव है, मतलब जैसे पहले पहले Volcano निकला करता था, अभी भी निकलता है और फ्यूचर में भी निकलता रहेगा, ऐसे Volcano को बोलते हैं एक्टिव Volcano. सबसे ज़्यादा एक्टिव Volcano प्रेजेंट में कौन सा है? माउंट किलुआ, जो कि हवाई में है। सबसे ज़्यादा एक्टिव जो Volcano वो कौन सा, वो यही वाला है। इसमें जो रिसेंट इरप्शन हुई थी उनतीस सितंबर 2021 को ही इसमें लेटेस्ट इरप्शन वगैरह हुई है, इसका मतलब एक्टिव Volcano है। उससे पहले दो हज़ार अठारह उन्नीस में भी हुआ था, अब इक्कीस में भी इरप्शन वगैरह हुई इसमें, ठीक है। सेकंड नंबर पर इटना आता है, सिसिली में आ जाता है, कारकोटा इंडोनेशिया में, बैरन आइलैंड हमारे इंडिया का अकेला एक्टिव Volcano अंडमान वाले साइड में। तो ये सारे कुछ एक्टिव Volcano के एग्जाम्पल हैं, हालांकि कई सारे और भी हैं, आपको इतने पढ़ लो ये भी आपके लिए काफ़ी रहने वाले हैं। दूसरे नंबर पर हमारा डॉर्मेंट Volcano होता है। डॉर्मेंट Volcano की बात करेंगे, ये ऐसे Volcano जो पास्ट में तो हुआ करते थे, पहले पहले तो निकला करता था, लेकिन अभी तो निकल नहीं रहा इसमें Volcano। लेकिन हम ऐसा लगता है कि हाँ कभी भी यहाँ पे प्रेजेंट में इसमें Volcano वगैरह निकल सकते हैं, लेकिन बाद में फ्यूचर में जाके भी कभी निकलता रहेगा उसके चांसेस नहीं लगते यहाँ पे, समझ गए। मतलब एक्टिव था ना, आज भी है, पहले भी था, और लगता है कि हाँ फ्यूचर में हमेशा आता रहेगा। डॉर्मेंट Volcano का लगता है कि हाँ भाई ये पहले तो निकला करते थे, आज भी निकल सकते हैं, आज मतलब आने वाले कुछ हज़ार साल तक मान के मान के चल सकते हो, इन हज़ारों सालों में निकल सकते हैं, लेकिन फ्यूचर आप लोग दस हज़ार साल पंद्रह हज़ार साल के बाद निकलेंगे वैसा नहीं होने वाला। डॉर्मेंट Volcano को समझ जाएगा। इसके एग्जाम्पल की बात करेंगे, माउंट किलिमंजारो जो कि तंजानिया में है, माउंट हवा माउंट के जो कि हवाई में है, नारकोंडम जो कि अंडमान निकोबार आइलैंड में है, ये भी पहले डॉर्मेंट वॉल्केनो की एग्जांपल थी, लेकिन 2004 में जब सुनामी आई थी ना तो उसके बाद ये एक्टिव वॉल्केनो बन गया। अब ये एक्टिव वॉल्केनो की कैटेगरी में चल गया हुआ है, जब माउंट नारकोंडम की हम बात करते हैं। लास्ट में बोलते हैं डेड या फिर एक्सटिंक्ट वॉल्केनो, नाम से पता लग रहा है मर गई ये वाले, मतलब इनमें पहले पहले तो आया करते थे ना, इनमें कोई चांस है कि प्रेजेंट में कोई वॉल्केनो निकलेगा ना फ्यूचर में निकलेगा। तो कोई सुल्तान पाकिस्तान वाला है, इसकी एग्जांपल है। माउंट कीनिया जो कि केन्या में है, पोपा जो कि म्यांमार में है, ये सारे कुछ एग्जांपल डेड या फिर एक्सटिंक्ट वॉल्केनोज की। तो यहाँ से आपको ज्योग्राफी का सेक्शन जो वर्ल्ड ज्योग्राफी का आज हम खत्म कर रहे हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको क्या पता लेक्चर अच्छा लगा होगा, जैसे भी लगा होगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना, और किसी भी तरह का डाउट वगैरह होगा तो वो भी बता देना। बाकी वीडियोस को शेयर करते रहना, और कोई भी डाउट वगैरह कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह होगी तो वो भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताते रहना। हमारा Instagram भी इसी नाम से है, आप जाकर ज्वाइन कर सकते हो। और अभी अगर आप ये वीडियो लास्ट तक देख रहे हो तो तीन चार दिन के बाद हम जो हमारी Application है Aks Classes के नाम पे, वहाँ पे हम current affairs स्टार्ट करेंगे। ये जनवरी के मंथ से स्टार्ट करेंगे, जनवरी 2020 से स्टार्ट करेंगे। तो सारे current affairs वहाँ पे लाइव रहा लाइव रहा करेंगे। हालांकि जब लाइव स्टार्ट करूँगा मैं एक दिन पहले आपको इन्फॉर्म भी कर दूंगा। अभी आप जाके Application वगैरह इंस्टॉल कर देना, वो फ्री रहने वाले हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाले हैं। आपको बता दूंगा आपने कैसे देखने। तो लाइव डिस्कशन होगी, एक एक महीने के डिटेल में हम एनालिसिस करके वो current affairs तैयार करेंगे। अभी अभी आज से नहीं स्टार्ट करें, जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, कब बना रहा हूँ, सोलह तारीख को बना रहा हूँ, तो बीस, इक्कीस या बाईस तारीख से आपके वो सेशन में स्टार्ट कर दूंगा। तब तक आप Application को डाउनलोड कर लेना, और भी कई तरह कंटेंट वहाँ पे मैं फ्री में भी ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो बाकी कोई भी डाउट होगा ज़रूर पूछना, वीडियो को शेयर ज़रूर करना। थैंक यू, जय हिंद।